हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपकी अपने यूट्यूब चैनल Nazar Har Ek share में। तो लेकर आ गई हूँ आपके लिए बहुत ही खास वीडियो। कुछ न्यूज़ आज आपने देखे होंगे, उनमें से ये खास न्यूज़ है जो मैं लेकर आ गई हूँ इस वीडियो के माध्यम से। शायद आप तक पहुँच ही गई होगी न्यूज़, फिर भी आपको एक बार डिफाइन करने की मुझे ज़रूरत पड़ेगी। डिटेल से ए टू जेड सारी चीज़ें आपको कंफर्म कराऊंगी। कुछ अब वो जो न्यूज़ मैं आपको बताने वाली हूँ उसका इम्पैक्ट हमारे STOCKMARKET पर ज़रूर पड़ने वाला है। मार्केट से रिलेटेड न्यूज़ जानना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है, इसलिए वीडियो के माध्यम से वो न्यूज़ लेकर आपके सामने आ गई हूँ। तो कहीं ना कहीं हमको वो स्टॉक में हमको एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी दिख सकता है, या हम यूँ कहें कि उस स्टॉक पे नेगेटिव इम्पैक्ट भी कहीं ना कहीं हमको दिख सकता है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से कहना चाहूँगी, न्यू विजिटर हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट कर दें ताकि LATEST वीडियो को अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिल सके। एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें। इसी के साथ ही आज का हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वो कौन सी न्यूज़ है जो हमारे लिए जानना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे ये जो व्यक्ति हैं काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं, अभी इनकी ही बातें चल रही हैं, तो काफ़ी ज़्यादा इनकी अभी डिमांड है और इनकी सारी बातें हम देख पा रहे हैं और इनसे रिलेटेड मैं न्यूज़ आपके लिए लेकर आई हूँ। आपको अपडेट भी हो गया होगा ये सारी चीज़ों के बारे में पहले से, पर मैं भी वीडियो के माध्यम से आपको ए टू जेड सारी जानकारी दूंगी। तो आप देख पा रहे होंगे एलोन मस्क जो कि TESLA के सीईओ हैं, ये बात आप जानते हैं। तो चलिए पहले हम स्टॉक के ऊपर चलते हैं, वो कौन सा स्टॉक है जिनसे रिलेटेड हम बातें करेंगे आज। जी हाँ दोस्तों, आप सोच रहे होंगे ये तो हमको यहाँ इंडिया में देखने के लिए नहीं मिलता, तो फिर इसकी न्यूज़ कैसे आई है? तो इंडिया से रिलेटेड ही इसकी एक न्यूज़ है TESLA, जिसकी मैं बात कर रही थी, जिसकी न्यूज़ का ही अपडेट मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से लेकर आई हूँ। तो आप देख पा रहे होंगे अभी इसका स्टॉक प्राइस छः सौ छियासी के आसपास का प्राइस चल रहा है। तो इससे रिलेटेड क्या न्यूज़ है, क्या मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताना चाह रही हूँ और आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, वो चीज़ हम देख लेते हैं TESLA से रिलेटेड। जी हाँ दोस्तों, न्यूज़ ये है आपके सामने है, जो भी है, कुछ भी ऐसा सीक्रेट नहीं रखूँगी मैं। तो मैं बता दूँ आपको TESLA से रिलेटेड जो हमारे मिनिस्टर हैं, ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर, आप देख पा रहे होंगे ये उनका चित्र भी है, इसमें आप आपको सारी चीज़ें डिफाइन हो सकती हैं। तो उन्होंने क्या कहा है, तो उसने उन्होंने TESLA से रिलेटेड कुछ ऐसी बातें कही हैं जो हमारे लिए जानना काफ़ी ज़रूरी हो जाएगा, STOCKMARKET के लिए भी और एक नॉलेज के लिए भी। हाँ जी, तो उन्होंने क्या कहा है वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, India is are ready to offer incentive to ensure Teslas. तो उन्होंने बात कही है यहाँ पे कहीं ना कहीं TESLA के बारे में कि TESLA जो कंपनी है वो इंडिया में वर्क करने का उनने इस स्पीच में कहा है। कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा TESLA का जो यूज़ हो रहा है, TESLA से जो ई वी ई व्हीकल्स हम देख पा रहे होंगे, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की मैं यहाँ बात कर रही हूँ। ये देखिए, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की मैं बात कर रही हूँ तो कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा यूज़ चाइना वाले लोग कर रहे हैं, बिकॉज़ वहाँ पे सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। अगर हम बात करें तो उनको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो है चार्जिंग से चलती है और यहाँ पे जो बात करें यहाँ पे हर एक चीज़ की सुविधा उनको मिल पाती है। तो कहीं ना कहीं चाइना इस चीज़ में काफ़ी आगे है। अगर हम इंडिया की बात करें, TESLA की अगर हम बात करें तो इसका सबसे ज़्यादा एडवांटेज क्या है, तो इसमें एक एडवांटेज वाली जो चीज़ है वो है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स। और अगर हम इसका ये पूछें कि इसमें क्या डिसएडवांटेज हम देखने के लिए मिल रहा है, तो आप देख रहे होंगे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ये लिखा हुआ है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है इसका काफ़ी ज़्यादा है, मतलब काफ़ी हाई है। इस वजह से इसमें वर्क करने में काफ़ी दिक्कत होती है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ज़्यादा रहेगा तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हर वे में हमको इसमें दिक्कत आएगी। बट अगर हम चाइना की बात करें तो चाइना कहीं ना कहीं इस चीज़ में सबसे आगे है। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का मतलब है अगर व्हीकल्स बनती है तो उसका कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा, मतलब सिक्सटी तो एबव अभी बोला जा रहा है, सेवेंटी एट्टी नाइन्टी के लगभग आगे तक जा सकता है बोल सकते हैं, बिकॉज इसका जो TESLA कंपनी है काफ़ी बड़े-बड़े जो व्हीकल्स हैं या कहें फोर व्हीलर्स में काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली सप्लाई करती है चीज़ों को। अगर हम गाड़ी के प्रोडक्शन की बात करें जो लग्जरी गाड़ियों में आती हैं, ऑडी हुआ, रेंज रोवर हुआ, तो ये जो बड़ी-बड़ी गाड़ियाँ हैं उनका जो प्रोडक्शन है इंडिया में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कॉस्टली मानते हैं। और मिडिल क्लास फैमिली के लिए तो ये काफ़ी ज़्यादा मतलब अफोर्ड कर ही नहीं सकते मिडिल क्लास फैमिली, मतलब सोचना भी बहुत दूर की बात है फ़िलहाल तो, बिकॉज मिडिल क्लास फैमिली के लिए इतना अफोर्ड करना ना के बराबर होता है, इम्पॉसिबल थिंग होती है। बट अगर कहीं ना कहीं नितिन गडकरी जी ने इसके बारे में कुछ बोला है, बट अभी तक कोई आंसर नहीं आया, अभी तक सारी चीज़ें कमिटेड हैं या कमिटमेंट कही गई चीज़ें हैं, आगे क्या होता है वो सारी चीज़ें मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे उन्होंने क्या बोला है नितिन गडकरी जी ने, उन्होंने बोला है कि वो इंसेंटिव देने के लिए तैयार हैं TESLA अगर यहाँ पे इंडिया में वर्क करना चाहता है ई व्हीकल के लिए, तो वो इंसेंटिव, इंसेंटिव में क्या कहा है अभी कोई श्योरिटी नहीं है, बट अगर मैं आपको बता दूँ तो यहाँ पे इंसेंटिव देने की बात कहीं ना कहीं कही गई है। ये नितिन गडकरी जी के द्वारा कही गई है, मैं नहीं कह रही हूँ, आपको सारी चीज़ें बार-बार डिफाइन कर रही हूँ, तो आप थोड़ा सा इस चीज़ को ध्यान से सुनिए। तो उन्होंने ये सारी बातें कही और इसका इम्पैक्ट कहीं ना कहीं STOCKMARKET पे हमको दिखाई देगा। और अगर अभी मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा इसका यूज़ कहना चाहिए कौन कर रहा है, चाइना। और अगर हम बात करें कि जो इंसेंटिव की बात करी है वो दुनिया में, वर्ल्ड में भी सबसे ज़्यादा कॉस्ट कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम करने की बात कही है। अगर इंडिया में ये वर्क होता है तो, क्योंकि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन अगर कम होगा डेफिनेटली तभी आगे हम काम कर पाएंगे। और अभी अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा इसका यूज़ चाइना वाले कर रहे हैं और चाइना और इंडिया की टक्कर रहती है, ये बात आप सभी भी जानते हैं। तो ये चीज़ उन्होंने कही है। अब आगे और क्या-क्या चीज़ें कही, तो अब इंडिया में गाड़ी बनाने की कहीं ना कहीं बात कही जा रही है। इसमें उन्होंने यही बात कही है नितिन गडकरी जी ने कि कहीं ना कहीं अगर इंडिया में गाड़ी बनती है तो उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन चाइना से भी कम होना चाहिए। हो सकता है ये सारी चीज़ें जो कही गई हैं आगे चल के हों। तो देखिए आगे नीचे और क्या क्या कहा गया है उनके द्वारा। तो यहाँ पे और कहा गया है नितिन गडकरी जी के द्वारा, तो ये सारी बातें GOVERNMENT के द्वारा अगर की जा रही हैं तो कहीं ना कहीं हमारे लिए ये एक पॉजिटिव पॉइंट हो सकता है, कहीं ना कहीं कह सकते हैं हम उनके द्वारा कही गई चीज़ें आगे चल के हो सकती हैं, बट अभी तक कोई श्योरिटी नहीं है। और अगर इंसेंटिव की बात करें तो इंसेंटिव की कोई भी कंडीशंस या कोई भी अभी रूल्स कुछ भी नहीं आया है, उससे रिलेटेड हम कुछ भी नहीं कह सकते हैं। आगे अगर हम बात करें तो three model selecting sedans in India, ती TESLA ने कहा है प्लान करने की सोच रहा है इम्पोर्टिंग एंड सेलिंग, मतलब कहीं ना कहीं इंपोर्ट करेगा इंडिया में और सेल भी करेगा, बेचेगा भी और इंपोर्ट भी करेगा। और ये सब कब होने वाला है, ये चल रहा है लगभग मिड ट्वेंटी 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 वन में, मिड ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हो सकता है ये सारी चीज़ें, ये सारी बातें यहाँ पे कही गई हैं, आप खुद भी पढ़ सकते हैं यहाँ पे। और क्या-क्या चीज़ें इसको कवर करेंगे हम, वो चीज़ें हम नीचे जाके और देख सकते हैं। तो गाड़ी कैसे बनेगी, कैसे वर्क होगा, तो पहले तो इसके कुछ पार्ट्स हमको देखने के लिए मिलेंगे, कुछ कंपोनेंट्स इसके आएंगे, देन फिर इसका काम स्टार्ट होगा, देन फिर हमारी इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स तैयार होगी। तो इसके लिए अभी काफ़ी टाइम लग सकता है, बट कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि इसके जो कंपोनेंट्स आएंगे या इसके जो पार्ट्स आएंगे उससे ही रिलेटेड क्या-क्या पार्ट्स आ सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें कही गई हैं और वो चीज़ें हम अब कवर कर लेते हैं नीचे चल के। और देखने का कहना है यहाँ पे कि आप रेदर देन असेंबली कार्स, यहाँ पे आप खुद देख पा रहे होंगे, मतलब आप एक काम कीजिए, आप इंडिया में ही कंपनी बना लीजिए, तो उसका जो भी खर्चा आता है यहाँ पे हायरिंग लोकल वेंडर्स हम खुद ही दे देंगे, बाकी उसके अलावा हम आपको कुछ ऐसे इंसेंटिव भी प्रोवाइड करेंगे ताकि हमारी कंपनी की, हमारा, हमारे इंडिया की तो ग्रोथ होगी ही, साथ साथ आपको भी खर्चा कम पड़ेगा। ये देखें हायर कंसेशन, कुछ हम कंसेशन भी आपको प्रोवाइड करेंगे। तो ये चीज़ आपको देखने के लिए मिल रही है कि उनका डायरेक्टली क्या कहना है।
TESLA के लिए कि आप यहीं पे अगर काम स्टार्ट करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको और हमको दोनों को ही हेल्प हो जाएगी। यहीं से स्टार्ट करते हैं अगर काम तो, और कहीं ना कहीं हम आपको कंसेशन भी देंगे, वो भी हायर लेवल पे। हायर लेवल पे आपको एक कंसेशन भी मिलेगा और यहाँ पे कुछ छूटें भी आपको मिल सकती हैं। यहाँ पे हम कह सकते हैं दोस्तों कि भारत सरकार ने एक हाथ आगे बढ़ा दिया है और आगे फिर करना TESLA के ऊपर है, उसने अभी तक जवाब नहीं दिया। बी बिल यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, we will assure that he said that government will make sure that production cost of TESLA will be a lowest when compared with the world, even China. मतलब चाइना में भी अभी इतना ज़्यादा कॉस्ट है, बट अगर यहाँ पे स्टार्ट करती है तो कहीं ना कहीं हमको कम कॉस्ट में देखने के लिए मिल सकता है। They start manufacturing their cars in India. ये इन लोगों ने मतलब कहीं ना कहीं रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर ने ये सारी बातें कहीं कही गई हैं, तो हमको आगे ये सारी चीज़ें देखने के लिए मिल सकती हैं। यहाँ हम अगर बात करें कंपोनेंट्स की तो सबसे पहला कंपोनेंट हमको यहाँ पे बैटरीज ही दिखने वाली। यहाँ पर देख रहे होंगे e vehicles, India's want to boost local manufacturing of electronical vehicles, batteries and other components, cut costly important curb population of major cities. मतलब कहीं ना कहीं अगर यहाँ से स्टार्ट करता है इंडिया में ही कंपनी, TESLA कंपनी इंडिया में ही बनाती है, तो कहीं ना कहीं उसको सारी चीज़ें कम में पड़ जाएंगी, खर्चा सब चीज़ें। बिकॉज़ अगर इंडिया में ही ग्रोथ होगी तो कहीं ना कहीं हम देख पाएंगे कि इससे हमारी इंडिया की ही ग्रोथ होगी, देखने के लिए मिलेगी। तो कह सकते हैं हम कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें हमारे लिए बेनिफिशियल हो सकती है आगे। तो यहाँ पे आप खुद ही देख पा रहे होंगे, but India faces big challenge been a production community commitment from TESLA which did not immediately respond an email requesting comment about the plan in the country. तो कह सकते हैं यहाँ पे इसको ईमेल कर दिया गया है, अभी तक इसका कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया है। तो जो भी है TESLA कंपनी से ऐसा नो कुछ तो आंसर आएगा, तो उसका हमको थोड़ा सा वेट करना है एंड फिर हम आगे इस पे फोकस रखने वाले हैं। कहीं ना कहीं जो भी आंसर्स होता है उस हिसाब से मार्केट में वर्क हमको डेफिनेटली देखने के लिए मिल सकता है। यहाँ एक चीज़ और उन्होंने डिफाइन की है कि इंडिया में भी ये ऐसा नहीं इंडिया में भी वर्क चल रहा है पहले से भी, बट कहीं ना कहीं हम बात करें तो यहाँ पे सारी दिक्कतें ये आती हैं कि जैसे अगर हम नेक्स्ट ईयर की बात करें तो कहीं ना कहीं ये इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल से हमको नेगेटिव इम्पैक्ट दिखाई दिया है, बिकॉज़ यहाँ पर higher cost of E V S मतलब इलेक्ट्रॉनिक डेटा या कहें कि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स मुझे भी लेना है आपको भी लेना है, बट हायर कॉस्ट मतलब काफ़ी कॉस्टली रहती है इसकी चार्जिंग वगैरह। क्योंकि यहाँ से अगर हम गांव तक भी जाते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल कहीं भी कोई भी शहर से कोई भी सिटी से अगर हम अप डाउन भी कर रहे हैं तो वहाँ पे हमको चार्जिंग पॉइंट्स ये सारी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, काफ़ी नीडी रहती है इस चीज़ में, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स चार्जिंग से ही चलता है। तो हमको ये सारी चीज़ें फेस करनी पड़ती हैं, इसलिए ये अभी तक सक्सेसफुल नहीं हुआ है। कह सकते हैं 2.4 million cars should be in country last year, तो कह सकते हैं इसका चार्जिंग जो है नेजिबल है, नहीं है, तो इस कारण हमको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए ये कमिटमेंट कही गई है इनके द्वारा। तो इसलिए उनका कहीं ना कहीं यही कहना है कि अगर इंडिया में आप TESLA कंपनी अगर वर्क करती है तो आपको अपना कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम रखना होगा, वरना आएंगी तो TESLA कंपनी की गाड़ी हमारे यहाँ आएंगी, बनेंगी ज़रूर, बट बायर्स कम रहेंगे, मतलब बिकेंगी कम, तो कहीं ना कहीं आपको नुकसान हो सकता है। ये सारी चीज़ें पहले ही चीज़ें क्लियर की हैं उन्होंने कि ऐसा हो सकता है, बायर लेवल पर अगर ज़्यादा चाहिए तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आपको कम रखना होगा। तो यहाँ पे कुछ बातें उनके द्वारा और भी कही गई हैं गडकरी के द्वारा। गडकरी जी ने कहा है लिथियम आयरन बैटरीज, यहाँ आप देख पा रहे होगे, मैं एकदम रुकिए बता देती हूँ। बैटरीज मेड लोकली नाउ, मतलब इंडिया में भी कहीं ना कहीं इसकी प्रोसेस शुरू हो गई है। Big markets India could be a export hub, एक बड़ा हब बनने जा रहा है इसको लेकर। तो कहीं ना कहीं चाइना अगर हमसे आगे है इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स को लेकर, तो TESLA से उन्होंने साफ-साफ बातें कही हैं, अगर आप कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम रखेंगे तो ही ये यहाँ पे चल पाएगी या कहें सक्सेसफुल हो पाएगा, बिकॉज़ सबके बस की नहीं है इंडियाज़ में सारी चीज़ें करना, अफोर्ड करना, तो आपको कहीं ना कहीं कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इसका कम रखना पड़ेगा। और कह सकते हैं हम आगे भी ये लिथियम आयरन बैटरीज स्पेसिफाई किया हुआ about 18% components for lithium ion batteries, तो कहीं ना कहीं ये तैयार है हमारा भारत इसको एक एक्सपोर्ट हब बनाने के लिए। तो कह सकते हैं ये सारी बातें उनके द्वारा कही गई हैं। तो यहाँ पे हम कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि हमारी नज़रें TESLA के ऊपर होना चाहिए, हमारा फोकस इसके ऊपर रहेगा, तो डेफिनेटली जो भी यहाँ से रिस्पॉन्स आता है उसको लेकर STOCKMARKET में हम चेंजेस देख पाएंगे, स्टॉक में हम डेफिनेटली चेंजेस देख पाएंगे, एक अच्छे रिटर्न पे आगे काम कर पाएंगे। ओके, आई होप सो आपको वीडियो पसंद आया हो। आर्टिकल काफ़ी बड़ा था बट मैंने आपको थोड़ा सा आ, कम करके उसको श्रिंक करके बताया, तो आपको सारी चीज़ें आई होप सो समझ में आई होंगी। एंड अगर कोई भी डाउट्स होते हैं तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। इसी के साथ ही बाय बाय, आप सभी को हैप्पी इन्वेस्टिंग।